हेलो गाइस, आज अभी हम लोग इस वीडियो पे रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में देखेंगे। देखिए, रिलायंस इंडस्ट्री पे अगर हम लोग देखेंगे तो आ, कल के ट्रेडिंग सेशन पे तेज़ी थी, लेकिन ओवरऑल सीन देखेंगे तो स्टॉक बहुत अच्छा मोमेंटम कर रहा। मैं कल का चार्ट स्ट्रक्चर दिखा रहा हूँ आपको इसलिए क्योंकि देखिए स्टॉक ने जो लो बनाया था वो साठ रुपये का था, दो हज़ार साठ का, और जो हाई बनाया वो दो हज़ार नब्बे का है और दो हज़ार नब्बे के आसपास में इस स्टॉक ने क्लोजिंग भी किया। स्टॉक पे बहुत बड़ी अपडेट है और अगर अपडेट सही हुई तो फिर रिलायंस इंडस्ट्री आपको 3000 के आसपास में या 3000 से ऊपर भी जाता दिखेगा कुछ ही टाइम फ्रेम पे। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, देखिए ऑलरेडी न्यूज़ के माध्यम पे स्टॉक बना रहा लंबे समय तक पूरे लॉकडाउन के ट्रेडिंग सेशन पे। मार्च को आप देखिए इस स्टॉक का लो आठ सौ पचहत्तर रुपये का, उसके बाद इस स्टॉक पे जो ऊपर के लेवल्स आपको देखने को मिले लगभग तेईस सौ, तेईस सौ पचास के आसपास में आपको स्टॉक जाता दिखा। उसके बाद ये रिसेंटली करेक्शन आया था अठारह सौ का, और क्या स्मूथली क्या जल्दी से इसने रिकवर किया अपने आप को और लगभग इक्कीस सौ पे ट्रेड कर रहा। तेईस सौ इसका अभी तक का हाई है, तेईस सौ बीस, तेईस सौ पच्चीस का। और ये स्टॉक रिसेंटली आपको यहाँ तक जाता दिख सकता है अगर खबर सही हुई तो। खबरों के माध्यम से ये स्टॉक चल रहा और बेसिकली इस पे पोटेंशियल भी है। और अगर हम लोग मार्केट कैपिटलाइज देखेंगे, मार्केट कैपिटल देखेंगे इस कंपनी का, तो इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है, वन ऑफ द मतलब एक नंबर है और दूसरा कोई कंपनी नहीं है मार्केट कैपिटल पे। तो इस चीज़ के हिसाब से भी ये कंपनी फिट बैठती है, एक अच्छा खासा लंबे समय के लिए होल्ड करने वाला स्टॉक। खबरें क्या है तो मैं खबरों के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा। देख लीजिए यहाँ पे एक घंटा पहले अमेजोन से टॉक टॉक्स की बात हो रही है, क्योंकि आपको पता है कि फ्यूचर ग्रुप की जो डील थी वो अमेजन के जो ऑनर हैं उन्होंने जेफ बेजोस, उन्होंने फ्यूचर ग्रुप की डील पे एलिगेशन लगाया था और ये सिंगापुर एट्रीब्यूशन पे अभी तक बैठा हुआ, मतलब अभी भी इसका क्लियरेंस नहीं आया। लेकिन जिस खबर की मैं बात कर रहा हूँ ये वो खबर नहीं है। जो खबर है वो है सऊदी अरामको को लेके बहुत बड़ी बातचीत चल रही है और इसके वजह से आ सकती है रिलायंस इंडस्ट्री में तेज़ी। अभी ये देखिए एक दिन पहले ये खबर आई, फिर से ये खबर मार्केट पे रन कर रही है कि शायद जो ये ट्वेंटी परसेंट स्टेक खरीदने की बात की जा रही है पेट्रोकेमिकल बिजनेस पे सऊदी अरामको का, ये डील फिर से स्टार्ट हुई है बातचीत। और अगर ये खबर आ गई बाज़ार पे कि जी हाँ ये फाइनल हो चुकी है, सऊदी अरामको ट्वेंटी परसेंट का स्टेक रिलायंस इंडस्ट्री पे ख़रीद रही है, आप आप देखिएगा रिलायंस इंडस्ट्री को आग लगाता दिखेगा बाज़ार पे और अकेले अकेले पूरे मार्केट को ऊपर तक ले जाएगा। ऑलरेडी मार्केट अभी बहुत हाई पे चला गया, लाइफ टाइम हाई पे है मार्केट 12,620 या 21 पे। तो यहाँ से फर्दर अपसाइड निफ्टी का बहुत कम है, नीचे के लेवल्स आपको ज़्यादा देखने को मिल सकता है और या फिर यहाँ पे कंसोलिडेट कर सकता है। दो कंडीशन हो सकती है मार्केट मार्केट की, क्योंकि ऑलरेडी इतना ऊपर जा चुका है कि अब ऊपर जाने के लिए थोड़ा सा रेस्ट चाहिए, दैट इज़ कंसोलिडेशन, या फिर थोड़ी सी नीचे आनी चाहिए जिसे प्रॉफिट बुकिंग करते हैं और फिर से आपको एक बार इस पर रैली दिखेगी। अभी 12,400 12,450 का ज़बरदस्त सपोर्ट है, मतलब 12,400 और 12,450 के बीच में निफ्टी का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो चुका है, क्योंकि यही इसका लाइफ टाइम हाई था। तो मार्केट के अकॉर्डिंगली भी देखा जाए तो रिलायंस इंडस्ट्री फिट बैठता है, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट करेक्शन है 300 पॉइंट की। जी हाँ, 300 पॉइंट के आसपास में इसमें करेक्शन है, 2340 के आसपास में हाई है और अभी जो लो, अभी जो मार्केट पे ट्रेड कर रहा वो 2090 के आसपास में ट्रेड कर रहा, तो ऑलमोस्ट 300 पॉइंट के आसपास में आप नीचे देख रहे हैं। और अगर ये खबर सही हुई तो फिर कोई टेक्निकल सपोर्ट या रेजिस्टेंस इस पर काम नहीं करेगा, सॉरी रेजिस्टेंस काम नहीं करेगा, स्टॉक सीधे रॉकेट के जैसा 2340 का हाई भी क्रॉस कर जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान पे रखिएगा। अगर आपने पोजीशन बना के रखा है तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत अच्छी खबर है और इस खबर को पॉजिटिवली लीजिए। आई थिंक रिलायंस इंडस्ट्री में ये डील हो सकती है। जी हाँ, हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल रहा हूँ, बट चांसेस बहुत ज़्यादा है कि ये डील फाइनलाइज हो जाए सऊदी अरबकॉम के साथ और रिलायंस इंडस्ट्री ऐसे भी फिट बैठता है एक अच्छे खासे वेल्थ क्रिएशन के लिए। स्टॉक जिस हिसाब से अभी ट्रेंड कर रहा है रिलायंस इंडस्ट्री, आगे के बारे में किसी को कुछ पता नहीं है, कोई भी नहीं बता सकता, बिकॉज़ अगर आपको सारी चीज़ फ्यूचर पता ही होती तो इंडियन स्टॉक मार्केट पे अब बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जिसके फ्यूचर को आप प्रिडिक्ट करके आप बैठ जाते और एक बार पैसे लगाते 20 साल के बाद में एफडी के जैसा उस स्टॉक से पैसे निकालते हैं। आपको मॉनिटरिंग करना ही होगा, मॉनिटरिंग करते रहना होगा। यस बैंक की हालत देख लीजिए, एक अच्छा खासा बैंक किस हिसाब से आ, ये अभी बारह रुपये पे ट्रेड कर रहा। तो अगर आप मार्केट, आप I S bank की अगर चार्ट स्ट्रक्चर देखिएगा तो वो ऐसे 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 जाके ऐसे नहीं गिरा, ठीक है, वो धीरे धीरे करके नीचे आया। बीच में बहुत सारी खबरें आई, उस समय अगर आप सतर्क होते हैं तो शायद आपका पैसा उतना नहीं डूबता। इसलिए किसी भी स्टॉक को आपको ट्रैक करना होगा, अगर आप नहीं कर पाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए, आपको सारी अपडेट एक ही जगह पे मिल जाएगी। यही कहते हुए इस वीडियो पे इतना ही, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.